बुल्टन की शुरुवात इस वक्त की बड़ी खबर के साथ हिंदुत की सियासी लड़ाई में अब राहूल गांधी की भी एंट्री हो चुकी है कॉंग्रेस के वरिश नेतार राहूल गांधी ने हिंदुत पर बड़ा हमला बुला है राहुल ने कहा कि विचारधारा को सही से लोगों तक पहुंचाना है. ऑएक रख के लिवारा के लिवारा करा चिनुद्वा तक मतमें तक पहुंचाना है। if they are the same thing they're obviously different things and so these are the type of things that we have to start to explore and understand and develop a group of people 100 200 300 500 people who deeply understand these differences who can apply these differences is बोलने वाले राक्षस सामने रखे होते तो इस तरह के बयान जो जरूर बज़ते क्योंकि सुप्रीम कोट में साफ साफ काया अपने देश में सरवच न्याल है सही मायने में सरवच है कि हिंदुत्वा कुई सी आइडियोजी और किसी धर्म का नाम नहीं है यह वारस का वे अफलाई है तो उन्होंने हाला कि राहूल गांधी अपने परसिछान खिविर में बोल रहे थे किस कॉंटेक्स्ट में वो क्या समझाने की कोशिस कर रहे थे लेकिन हिंदुत्व और हिंदुत्वाग में अंतर बता करके उन्होंने एक नए राजनिति की शुरुवात कर दिया और मुझे लगता है कि अभी राजनिती अभी और आगे बढ़ेगी जो सल्मान को सिर्टे शुरुव हुई है उसमें पहले ही रासी डल भी जुड़ चुके हैं अब राहूल गांधी जुड़ गया है तो मुझे लगता है कि बीजेपी को और संग परिवार को और हिंदु संग अठ्मन को खास तर धार्मे का धार पर वोट बड़े पैमाने पर बटता हूँ और नजर आता रहा है 2017 की चुनाब में भी विकास में रुक करूँगा आपका लेकिन उससे पहले राहूल गांधी ने और क्या कुछ का है सुनाते हैं जरा हम कहते हैं कि हिंदु धरम में और हिंदुत्व में फरक हैं क्योंकि अगर फरक नहीं होता तो नामे की होता हिंदुत्व को हिंदु हिंदु की दरवत नहीं होती यह की सरवाथ नहीं होती जैसे एक बहर हो जाए हरा चाहिना के कुई लोग है लेता आयत है धियंद मैंने उन उन says पूछा आप कहते हों कि आप कॉम्यूनिस्टो और पर आप कहते हों कि आप communist with Chinese characteristics हो तो आप मुझे यह बता दो आप communist हो यह आपके पास Chinese characteristics हैं दोनों तो हो नहीं सकते क्योंकि अगर आप communist हो तो फिर आपको communist ही कहलाना चाहिए तो मुस्कुराने लगे तो यह simple सी logic है अगर आप Hindu हो तो Hindu तो आपके क्या ज़रूरत चली सीधार करते हैं एक बार फिर हमारे सयोगी विकास चंदरा हमारे साथ बने हुए विकास आपने बात किते यूपी विधान सवाच चुनाव की आपको लगता है कि राशिद अलवी सल्मान खुर्शीद और अब राहूल गांधी का उनके साथ खड़े रहना यूपी विधान सवाच चुनाव में एक बड़ी भूमी का निवाज सकता है तो अब तो बीजेपी के खिलाफी उसका उप्योग उत्रपदेश विधान सवाच चुनाव में करेगी क्योंकि निश्य तरपद विजेटी विकास को वहां मुद्दा बना रही है लेकिन अपने को रेजेंडे है हिंदूतों को कदूस में छोड़ा नहीं है और हिंदूतों के मुद्दे पर पूरी ताकत से विजेपी वहां मैदान में है तो कि योगी पोस्टर वाए हों कि आखिर वो हिंदुों को ले करके, हिंदुतों को ले करके, सही मैंने में उनका इस्टेंड क्या है, तो फिर हिंदु और हिंदुतों को अलग करने के लिए उनको कुछ ठोस सबूतर परमान देने पड़ेगा, अब उनके अपनी आइडियोलाजी को लोगों के सामने रखना पड़ेगा, तो ऐसे वो उत्तर प्रदेश विरानसवा चुनाओं में बोल करके, इस राजजीती की चल रहा है, उनका उल्लू बहुत सिधा नहीं होगा, निस्चित तोर पर अभी सारे जो बयान है, ये उत्तर प्रदेश विरानसवा चुनाओं में बिजेपी अपने पक् मुद्दा है, हिंदु मुद्दा नहीं है, हिंदु तो ही मुद्दा है, विकास, आप कहरें कि ऐसे बयान इस वक्त क्यों आ रहे हैं, ये थोड़ा समझ से परे है, क्या इसको ऐसे भी इंटरप्रेट किया जाए, कि कॉंग्रेस कहीं कंफ्यूज है, एक तरफ हिंदुत के स प्रयासों को देखिए, कि कहां हो संगम में नहाना, कासी भी सोनात जाना, असंतर दर्सन करना, पूजन करना, और फिर उसके बाद अपनी बात को रखना, अपने को साबित करना कि हम हिंदु हैं, फिर हिंदु तो पर अलग राग अलाप देना, तो मुझे लगता है कि ये खुप किस राज्ते को अक्तियार करना चाहते हैं, किसको एडवर करना चाहते हैं, ये अच्छी ख़बर नहीं है, बहुत बहुत शूक्रिया विकास चंद्रा आपका जुडने के लिए